मित्रों नमस्कार। साथियों, आप लोग इस स्क्रीन पर जो देख रहे हो वो सीमा सुरक्षा बल अर्थात BSF का वेबसाइट है। दोस्तों, इसमें अभी ITI से वैकेंसी है और यह वैकेंसी आप देख पा रहे हो। जैसे आप BSF का वेबसाइट ओपन करोगे तो उसमें करंट रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट ओपनिंग के नाम से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर अप्लाई here दिखाई दे रहा है आपको। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा और आप फॉर्म भर पाओगे। इसके अलावा यहाँ पर व्यू डिटेल भी आप देख पा रहे होंगे। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपको पूरा नोटिफिकेशन का डिटेल आएगा। साथियों, मैंने पहले ही डाउनलोड कर रखा है तो मैं डायरेक्ट डाउनलोड पे चलता हूँ और आपको इसके बारे में जानकारी देता हूँ। साथियों, ITI वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छा मौका है जो चाहते हैं वर्दी पहनना। अगर कोई बच्चा वर्दी पहनना चाहता है, देश सेवा करना चाहता है, तो उसके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। BSF भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो साथियों, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो होम मिनिस्ट्री है उसके अंतर्गत BSF आती है। देश की बहुत बड़ी सिक्योरिटी फोर्स है, पैरामिलिट्री फोर्स BSF है। साथियों देखो, मुख्य मुख्य बात हम करते हैं। दो जो दो पोस्ट दिए हुई है यहाँ पर, एक तो रेडियो ऑपरेटर और दूसरा radio MECHNIC. तो इन दो पोस्टों की जो वैकेंसी है, अब हम इसमें आपको मुख्य मुख्य बातें करते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा, लंबा हो जाता है वीडियो। अब साथियों यहाँ पे पे स्केल देखो आप, पे स्केल यहाँ पर केंद्र सरकार का जो लेवल फोर है उसका पे स्केल आपको दिया जाएगा। पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ का स्केल है। इसके अलावा ये अदर अलाउंसेज, ये अलाउंसेज आपको मिलेंगे। ये सभी allowances as per your post या फिर आपकी लोकेशन के अनुसार आपको ये अलाउंसेस दिए जाएंगे। साथियों, जो वैकेंसी है टोटल उसको दो भागों में डिवाइडेड किया गया है, एक तो सेवेंटी फाइव परसेंट और पच्चीस परसेंट। तो साथ ही पच्चीस परसेंट जो कोटा है ये बी एस एन जो BSF का जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है या जो सर्विस कर रहा है उन बच्चों के लिए है, सॉरी उन अभ्यर्थियों के लिए है। इसके अलावा जो पिचहत्तर परसेंट जो कोटा है इसमें से भी टेन परसेंट कोटा तो एक सर्विसमैन के लिए दे दिया है। फाइव परसेंट भी सी ए लिख दिया है यहाँ पर, ये उन लोगों के लिए है जो मेडिकल BSF में है और मेडिकली थोड़ा अनफिट है। और जो बचा हुआ शेष वैकेंसी ये है आप लोगों के लिए, अर्थात आप लोगों के लिए ये वाला वैकेंसी रेडियो radio operator का। और ये वैकेंसी जो दिया गया है दो सौ ग्यारह वैकेंसी नीचे, ये है radio MECHNIC का आप लोगों के लिए। और रेडियो ऑपरेटर का है टोटल वैकेंसी Six two nine six two nine आपके लिए वैकेंसी है। साथियों, रेडियो ऑपरेटर का जो जनरल से वैकेंसी है वो दो सौ छः है। ई डब्ल्यू एस का टू सिक्स नाइन है। देखो, ओबीसी का एक भी वैकेंसी नहीं है, बड़े खेत की बात है। इसके अलावा एससी का एट्टी फोर है और एसटी का सेवन जीरो है। इसी प्रकार रेडियो मैकेनिकल का है जो आपको यहाँ दे दिया सत्ताईस पोस्ट जनरल से और ईडब्ल्यूएस का चालीस पोस्ट है और ओबीसी का यहाँ पर सिक्सटी फोर दे दिया, पता नहीं किस रूल से देते हैं। एससी का फोर्टी नाइन और थर्टी वन एसटी का दे दिया, एससी का फोर्टी नाइन है। इस प्रकार यहाँ पर पोस्ट डिवाइडेड की हुई है। साथियों, सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि आप दोनों पोस्टों पर अप्लाई कर सकते हो, एक साथ दोनों पोस्ट पर आप अप्लाई कर सकते हो। इसका आगे भी जिक्र आ जाएगा क्योंकि दोनों के एग्ज़ाम अलग अलग, सॉरी अलग अलग टाइम है, दोनों के एग्ज़ाम सेम डेट है पर टाइमिंग अलग अलग है। तो आप दोनों के दोनों पोस्ट पर एलिजिबल हैं। वैसे तो एलिजिबल हैं ही सही क्योंकि दोनों में ITI मांगा है, सेम क्वालिफिकेशन दोनों में मांगी है। अगली हम बात कर लेते हैं साथियों, फर्स्ट फेज़ इसका होगा एक रिटन एग्ज़ाम। देखो रिटन एग्ज़ाम कितने कब होगा, बीस नवंबर को होगा, संडे के दिन होगा। रेडियो ऑपरेटर का होगा सुबह नौ से ग्यारह बजे तक और शाम को दो से चार बजे तक जो एग्ज़ाम होगा वो होगा रेडियो मैकेनिक का। साथियों, आप दोनों ही परीक्षाओं में बैठ सकते हो क्योंकि टाइमिंग अलग अलग है, तो आप आसानी से बैठ सकते हो इसमें। इसके अलावा मेरा आप सभी लोगों से निवेदन है कि जब भी आप बीएसएफ के बारे में, अगर वैकेंसी के बारे में आप ऑथेंटिक जानकारी आपको चाहिए तो आप जो ये वेबसाइट दी हुई है इसी पर जाकर सर्च करें, अन्यथा कई आपको फेक जानकारी से आप प्रभावित हो सकते हो, गलत जानकारी मिल सकती है। या फिर ये जो दूसरी वेबसाइट दी है बीएसएफ ने, B S F dot G O dot in, इस पर आप क्लिक करें और जितने भी स्टेज होंगे एग्ज़ाम के वो आपको यहाँ जानकारी मिलेगी साथियों, ऑथेंटिक जानकारी। रिटन टेस्ट होने के बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड लिया जाएगा, फिजिकल चेक किया जाएगा। उसके बाद साथियों जो रेडियो ऑपरेटर है उसमें क्या होगा, एक डिक्टेशन टेस्ट भी होगा, रेडियो मैकेनिक के लिए नहीं है, सिर्फ ऑपरेटर के लिए। और पैराग्राफ रीडिंग टेस्ट होगा, इंग्लिश में आपको पैराग्राफ पढ़ाया जाएगा। जो बच्चे इसमें क्वालिफिकेशन क्वालिफाई कर जाएंगे दोनों में, उसका थर्ड फेज़ में वो चले जाएंगे। और इसमें सभी बच्चों का क्या होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। अगर किन किन्हीं बच्चों को अनफिट कर दिया जाएगा, अगर उनमें ऐसा गुंजाइश दिखता है तो रिव्यू उनका मेडिकल एग्जाम होगा, एक चांस उनको और दे दिया जाएगा। उसके बाद फाइनल रिजल्ट आएगा साथियों। फाइनल रिजल्ट आएगा वो रेडियो ऑपरेटर का तो 250 अंकों में से बनेगा मेरिट, और रेडियो मैकेनिकल का जो बनेगा वो मात्र 200 अंकों में से बनेगा, क्योंकि इसमें 50 नंबर किसके जुड़ गए, आपके डिक्टेशन या पैराग्राफ टेस्ट के। अब हम आगे बात करते हैं साथियों, देखो एलिजिबल एलिजिबिलिटी क्या क्या रहेगी साथियों, दोनों ही पोस्ट के लिए सेम एलिजिबिलिटी है, हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर और हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक। सबसे अच्छी बात है कि आपको रेडियो ऑपरेटर या रेडियो मैकेनिकल में हेड कांस्टेबल का पोस्ट मिलेगा, डायरेक्ट हेड कांस्टेबल आप बनोगे। इसमें क्या क्वालिफिकेशन मांगा है मित्रों, इसमें आप दसवीं पास होना अनिवार्य है, मैट्रिकुलेशन है। मैट्रिकुलेशन के बाद आपके पास ITI का सर्टिफिकेट होना चाहिए। किस किस ट्रेड में होना चाहिए, एक तो रेडियो एंड टेलीविज़न से अगर आपने ITI की हुई है, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से की हुई है, या फिर कंप्यूटर ऑपरेटर कोपा से आप ITI होल्डर हो। इसके अलावा डाटा प्रेजेंटेशन कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से आपने ITI की है, या जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स से आपने ITI की है, या डाटा एंट्री ऑपरेटर से आपने ITI की है। अगर ये ब्रांच से या इन ट्रेडों से आपने ITI कर रखी है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। इसके अलावा रेडियो जो मैकेनिक है उसके लिए भी सेम इन्होंने क्वालिफिकेशन रखा है, कोई अंतर नहीं है। अगर आपके पास ITI नहीं है तो दोनों ही पोस्ट के लिए आप तब भी एलिजिबल हो जब आपके पास ट्वेल्थ में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ हो। अगर आपने पीसीएम से ट्वेल्थ कर रखा है तो भी आप ये वैकेंसी के लिए फॉर्म भर सकते हो, बशर्ते आपको साठ परसेंट होना अनिवार्य है ट्वेल्थ क्लास के अंदर। ठीक है दोस्तों, आगे बात करते हैं हम एज लिमिट का। एज लिमिट में साथियों अठारह से पच्चीस साल है जनरल कैंडिडेट के लिए। जनरल कैटेगरी के जो हैं कैंडिडेट उनके लिए अठारह से पच्चीस साल है। इसके अलावा ओबीसी को तीन साल की छूट दे दी है, उनके लिए अट्ठाईस हो गया, और S T S C category के पाँच साल की छूट है, अर्थात उनके लिए तीस साल तक की उम्र के लिए फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही ये BSF के कैंडिडेट्स के लिए है एज रिलैक्सेशन। और हम आगे बात करते हैं, देखो फिजिकल स्टैंडर्ड क्या रहेगा इनका। ये न्यूनतम क्राइटेरिया है, अगर आप ये फॉलो नहीं कर रहे हैं तो आप फॉर्म ना भरें, इस चीज़ का ध्यान रखें, समय और पैसे की बर्बादी ना करें। आपकी हाइट साथियों, अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो 168 मिनिमम होना ही चाहिए, और आपका सीना पाँच सेंटीमीटर फूलना चाहिए, अस्सी से पिचासी अस्सी सेंटीमीटर आपका सीना अभी वर्तमान में होना चाहिए। वेट एज पर आपके हाइट के अकॉर्डिंग जो वेट आपका होना चाहिए, ये आपका जो आपको चार्ट में मिल जाएगा। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपकी मिनिमम हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी ही चाहिए साथियों। और हम आगे बात करते हैं, इसमें जो मुख्य मुख्य बातें हैं वही करते हैं साथियों, वीडियो लंबा हो जाता है और हर वैकेंसी में आता है, वही अलग से कुछ नहीं है। मेथड ऑफ सिलेक्शन टेस्ट बता ही दिया साथियों। इसमें सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद फिजिकल होगा। अब साथ ही फर्स्ट फेज है रिटन एग्जामिनेशन का, तो ये दो घंटे का एग्ज़ाम होगा आपका, और ये चार पार्ट होंगे इसके। पहला होगा फिजिक्स का, दूसरा होगा गणित का, तीसरा होगा केमिस्ट्री का, इंग्लिश एंड जीके चौथा रहेगा। यहाँ पे लिखा भी है जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ का जो सिलेबस रहेगा वो आपके ten plus two intermediate of CBSE या स्टेट बोर्ड का जो पाठ्यक्रम है उसके अधीन रहेगा।
उसके अकॉर्डिंग रहेगा। और जो दूसरा है इंग्लिश एंड जीके, जो यहाँ पे 20 क्वेश्चन आएंगे 40 नंबर के, उसमें भी यहाँ पे लिखे current affairs, history, geography, general science, इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे 40 नंबर के। नेगेटिव मार्किंग साथ ही यहाँ पर दे दिया कि 0.25, मतलब अगर आप 4 क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका एक अंक काट लिया जाएगा, यानी कि एक क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। अब साथियों हम बात करते हैं आगे। ये भी बहुत अच्छी बात बता दी यहाँ पर कि जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों को मिनिमम 38% पास मार्क्स लाना अनिवार्य है। अगर इससे कम आपको नंबर आते हैं रिटर्न में तो आपको क्वालिफिकेशन क्वालिफाई नहीं किया जाएगा। इसी तरह S T S C candidate के लिए 33 नंबर लाना अनिवार्य है। सेकेंड फेज़ की बात करते हैं मित्रों, इसमें जो आपका फिजिकल टेस्ट होगा वो यहाँ पर अच्छी तरह विवरण दे दिया गया है, जो मैं बता चुका हूँ आपको पहले हाइट के बारे में। अब हम सिर्फ दौड़ की बात करते हैं। साथ ही 1.6 अर्थात एक मील दौड़ हो, एक मील का आपका दौड़ है 1.6 किलोमीटर का, वो आपको साढ़े छः मिनट में पूरा करना पड़ेगा। लड़कियों के लिए सिर्फ 800 मीटर का दौड़ है और वो 4 मिनट में उनको पूरा करना पड़ेगा। साथियों बॉयज़ के लिए, मेल कैंडिडेट के लिए लॉन्ग जंप होगा 11 फीट का, 3 चांस आपको दिए जाएंगे और हाई जंप साढ़े तीन फीट का रहेगा, उसमें भी आपको 3 चांस दिए जाएंगे। एक सर्विसमैन और BSF जो कैंडिडेट हैं उन, उनको इसमें छूट दी जाएगी, उनको किसी प्रकार का फिजिकल नहीं होगा। महिलाओं के लिए 9 फीट का जो लॉन्ग जंप रहेगा उनको भी 3 चांस दिए जाएंगे और 3 फीट का हाई जंप रहेगा वहाँ पर भी उनको 3 चांस दिए जाएंगे इसमें। साथियों ये होने के बाद लास्ट में सॉरी एक आपका बचेगा, मैं बोला था आपको रेडियो ऑपरेटर के लिए एक डिक्टेशन टेस्ट होगा इंग्लिश राइटिंग का, आपको वो लिखना है, वो 50 नंबर का होगा। इसके अलावा आपको पैराग्राफ रीडिंग पढ़ाया जाएगा, पैराग्राफ तो वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा, उसका कोई नंबर नहीं रहेंगे। डिक्टेशन में आपको 38% नंबर लाना अनिवार्य है जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों के लिए और 33% अनिवार्य है एसटी एससी कैंडिडेट के लिए। साथियों इसके बाद इनका मेडिकल एग्जाम होगा और फिर आपका फाइनल सिलेक्शन मेरिट के आधार पर किया जाएगा। मेडिकल एग्जाम में आई आपका ये होना चाहिए जो यहाँ पे दे दिया six by six, six by nine. और साथियों इसमें जो मुख्य मुख्य बातें मैं आपको बताता हूँ, मेन बात है देखो हम अप्लाई कहाँ करें, मैं आपको स्टार्टिंग में बता दिया। इसका 20 अगस्त से फॉर्म भरना चालू हो गए हैं साथियों और 19 सितंबर के पहले पहले आपको अप्लाई करना है। और इसमें जो आपका फीस है वो कितना निर्धारित किया गया है, 100 रुपये निर्धारित किया है ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए और जनरल अभ्यर्थियों के लिए। तो साथियों और आपको मैं बताऊं इसमें ये तो आपके एड्रेस है रिक्रूटमेंट सेंटर, तो इसमें तो आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ से आप बिलोंग करते हो वहाँ पर आप इसको भर सकते हो। और साथियों जो मुख्य बात है वो मैं आपको बताता हूँ।
इस कंडक्टेंस तो कुछ है नहीं, ये तो फॉर्म है साथियों, जो भी आपके फॉर्म है जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, S T S C O B C वगैरह। तो साथियों ऐसी कुछ खास नहीं है। डायरेक्ट इन्होंने ये दे दिया कि लास्ट में उन्नीस सितंबर इसका लास्ट डेट है, यह तो मैं बता चुका हूँ आपको। और यहाँ पर देखो इन्होंने लिख रखा है कि आप जो भी BSF का जो वेबसाइट है आप वहीं पर जाकर ऑथेंटिक जानकारी प्राप्त करें। साथियों यहीं से यहाँ पर आप जाके ऑनलाइन एप्लीकेशन अप्लाई करें। तो ठीक है मित्रों, साथियों धन्यवाद।